नमस्कार। पिछले वीक मैंने एक video डाला था, south is not a bad direction. वो देखने के बाद बहुत सारे लोगों ने प्रश्न मुझे पूछे मेरे इंस्टा पर, फेसबुक पर, यूट्यूब पर और पर्सनली भी कि दिशा का निर्णय कैसे करें। जब हम वास्तु के अंदर आए मेन एंट्रेंस से तब दिशा देखनी चाहिए, या वास्तु के बाहर जाए अपने घर, शॉप या फैक्ट्री या कोई भी वास्तु हो उससे बाहर जाए तब डायरेक्शन देखनी चाहिए। पहला प्रश्न। और डायरेक्शन अगर देखनी है तो कहाँ से देखें, मेन एंट्रेंस के सामने बाहर से या अंदर से देखें, या फिर ड्राइंग रूम से देखें, या बेडरूम से देखें, या फिर सेंटर से देखें। और एक और प्रश्न जो पूछा गया कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और सदर्न हेमिस्फीयर में क्या नॉर्थ अलग-अलग होता है या वास्तु के सिद्धांत अलग-अलग होते हैं। So to today's video I would like to address all this question. सबसे पहले हम बात करेंगे कि दिशा का निर्णय कैसे करें। वास्तु के सब प्रमाणभूत ग्रंथ में विदाउट एनी कंफ्यूजन ये बताया गया है कि दिशा का निर्णय हम जब द्वार से बाहर निकले, आपका जो वास्तु है उससे बाहर निकले, आपका प्लॉट हो या आपका घर हो या आपका शॉप हो या आपकी फैक्ट्री हो या आपकी ऑफिस हो, आप जब बाहर निकले तब जो डायरेक्शन हो वही डायरेक्शन आपके वास्तु की कही जाएगी। सो दिशा का निर्णय हमें बाहर निकलते हुए देखना है, अंदर आते हुए नहीं देखना है। और उसके प्रमाण भी मैं देना चाहूँगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लीजिए कि आप बाहर निकल रहे हो और आपके सामने North Direction आ रही है, तो उसका अर्थ ये हुआ कि आपका वास्तु नॉर्थ फेसिंग है। अगर आप बाहर निकल रहे हो और ईस्ट डायरेक्शन आ रही है तो उसका अर्थ ये हुआ कि आपका वास्तु पूर्वाभिमुख है, ईस्ट फेसिंग है। और इसके मैं प्रमाण देना चाहूँगा, तीन प्रमाण देना चाहूँगा। पहला रेफरेंस है शल्प शब्द कल्पद्रुम में से। वहां पर एक सूत्र है, सूत्र ये है, द्वारति निर्गच्छति गृह आभ्यंतरात अनेन इति। सेकंड रेफरेंस है ब्रह्म वैवर्त पुराण में से, उसमें कहा गया है गृहिणाम शुभदम द्वारम प्राकारस्य गृहस्य च। और तीसरा जो रेफरेंस है वो है वास्तु के ग्रंथ में से, जिसका नाम है वास्तु रत्नाकर। वहां पर सूत्र है दक्षिणाः सवै प्रोक्तः मंदिरानां निः श्रुते सती। सो तीनों सूत्र में एक बात स्पष्ट कही गई है कि वास्तु के, वास्तु में से जब हम बाहर निकलते हो तब जो डायरेक्शन आए वही डायरेक्शन वास्तु की कही जाएगी।
अब हम दूसरे प्रश्न को देखते हैं। दूसरा प्रश्न ये पूछा गया था कि हमें डायरेक्शन कहाँ से मार्क करनी है, मेन एंट्रेंस के अंदर रह के बाहर जो डायरेक्शन आ रही है वहाँ से डायरेक्शन मार्क करनी है, या लिविंग रूम में से डायरेक्शन मार्क करनी है, या फिर वास्तु के सेंटर में से हमें दिशा का निर्णय लेना है। तो वास्तु के सभी ग्रंथों में ये भी विदाउट एनी कंफ्यूजन कहा गया है कि दिशा का जो निर्णय लेना है वह वास्तु के सेंटर में से लेना है, ब्रह्मस्थान में से लेना है। उसके लिए मैं आपको दो रेफरेंस देना चाहूँगा। सबसे पहला रेफरेंस है मयमतम में। मयमतम में कहा गया है कि वास्तु के मध्य में ही आपको जाना है और वहां जाके आपको दिशा का निर्णय लेना है। सूत्र देखें, गृहीत वास्तु मध्य तु समम कृत्वा भुवः स्थलम। विश्वकर्मा प्रकाश में भी ऐसा ही सूत्र दिया गया है। सूत्र देखें, तस्मिन दिक साधनम कार्यम वृत मध्यगते दिशि। सो एक बात तय हो गई कि सबसे पहले हमें हमारे वास्तु के सेंटर में जाना है और ब्रह्मस्थान या सेंटर में जाने के बाद एंट्रेंस की तरफ कौन सी दिशा आ रही है उसके आधार पर हमारा वास्तु नॉर्थ फेसिंग है, ईस्ट फेसिंग है, साउथ फेसिंग है या वेस्ट फेसिंग है, यह तय किया जाएगा। अब यहाँ पर मैं आगे बढ़ूँ उससे पहले दो और बातें करनी बहुत महत्वपूर्ण है, वो मैं करना चाहूँगा। सबसे पहली बात, North Direction जिसके आधार पर अगर आप गूगल मैप देखो या फिर आप कोई भी मैप देखो या अगर आप किसी स्कीम का ब्रोशर देखो या आप सिटी का मैप देखो तो उन सब में North Direction दिखाई जाती है और North Direction के आधार पर बाकी की सब दिशाएं हम निर्धारित करते हैं। तो सबसे पहले ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि North Direction जो है वह एक पॉइंट नहीं है, वह एक जोन है। उसका अर्थ ये हुआ, I will explain that thing in detail. जैसा कि हम सबको पता है कि पूरा एक जो सर्कल होता है वो 360 डिग्रीज का होता है और हमारे पास 8 डायरेक्शन है। सो अगर हम 360 डिवाइडेड बाय 8 करेंगे तो 45 डिग्री आएगा। उसका अर्थ ये हुआ कि जहां पर आप कंपास लेकर अगर आप खड़े रहोगे आपके घर के सेंटर में और जहां पर आपको नॉर्थ दिखाई दे रही है वहां पर कंपास में ज़ीरो लिखा होगा। तो जहां पर ज़ीरो लिखा हुआ है नॉर्थ, उससे क्योंकि नॉर्थ का जो जोन है वो 45 डिग्री का है, तो 45 डिग्री का अगर हम हाफ करें सो 20 एंड हाफ डिग्री होगा।
सो, जहां पर नॉर्थ लिखा हुआ है, जहां पर जीरो लिखा हुआ है, वहां से left hand side towards north west direction 22 and half degree, और जहां पर नॉर्थ जीरो लिखा हुआ है वहां से towards north east degree towards right 22 and half degree मिला के जो 45 डिग्री का जोन हुआ वह जोन North Direction है। सो North Direction एक पॉइंट नहीं है, एक जोन है। ऐसा ही सब डायरेक्शन के बारे में समझना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल इस डायरेक्शन है वो 90 डिग्री पर आती है। सो 90 डिग्री जहां पर आती है, जहां पर ईस्ट लिखा हुआ है, वहां से left hand side 22 and half degree और राइट हैंड साइड 22 एंड हाफ डिग्री का जो 45 डिग्री का जोन आया वह जोन इस डायरेक्शन कहा जाएगा। सो, इतना क्लियर होने के बाद आपको करना यह है, आपके वास्तु की दिशा कौन सी है वह डिसाइड करने के लिए सबसे पहले आपको करना यह है कि आप आपके घर के अप्रोक्सीमेटली सेंटर में जाइए। आपका प्लॉट है तो प्लॉट के सेंटर में जाइए, आपकी ऑफिस है तो ऑफिस के सेंटर में जाइए, शॉप है तो शॉप की सेंटर में जाइए। That means कोई भी वास्तु हो, आपको उसके ब्रह्मस्थान या सेंटर में जाना है, वहां से आपको दिशा देखनी है। अब ज़्यादा क्लैरिटी हो इसलिए सबसे पहले आप फिगर नंबर एक देखिए, आकृति नंबर एक दीजिए, जिसका नाम मैंने दिया है वास्तु एक। अगर वह आकृति हम देखें तो वहां सेंटर या ब्रह्मस्थान से जो मेन डोर आ रहा है वह डोर नॉर्थ ईस्ट जोन में आ रहा है। उसका अर्थ ये हुआ कि आपका वास्तु नॉर्थ ईस्ट फेसिंग का वास्तु हुआ, ईशानाभिमुख आपका वास्तु हुआ। अब फिगर नंबर टू या वास्तु नंबर टू देखिए, उसका अगर हम मैप देखेंगे तो वहां सेंटर से जो मेन डोर आ रहा है वह डोर ईस्ट जोन में आ रहा है। उसका अर्थ ये हुआ कि आपका वास्तु नंबर टू जो है वह वास्तु पूर्वाभिमुख या ईस्ट फेसिंग वास्तु हुआ। Now let's let's talk about the vastu number three, figure number three देखिए। तो उसमें सेंटर से अगर हम देखेंगे तो वहां पर मुख्य द्वार जो है वह द्वार साउथ ईस्ट डायरेक्शन में आ रहा है। उसका अर्थ ये हुआ कि ये जो वास्तु है वास्तु नंबर तीन, वह वास्तु आग्नेयाभिमुख मतलब साउथ ईस्ट फेसिंग वास्तु हुआ। अब मजे की बात यह है, अगर वास्तु नंबर एक, वास्तु नंबर दो या वास्तु नंबर तीन, ये तीनों वास्तु में अगर आप सिर्फ आपके मेन डोर के सामने खड़े रहोगे, अंदर आप अंदर खड़े हो, अगर आप अपने मेन डोर के सामने देखोगे तो उसमें तो आपको ईस्ट डायरेक्शन ही दिखाई देगी।
और इसी तरह से बहुत सारे वास्तुशास्त्री और बहुत सारे स्कीम के बिल्डर वगैरह ये एस्टैब्लिश करते हैं कि हमारी एंट्री तो ईस्ट और वेस्ट ही है, जो कि सच नहीं है। वास्तु नंबर वन, क्योंकि दिशा का निर्णय हमको सेंटर से लेना है। जो हमारा मेन एंट्रेंस है उसके अंदर रहकर हमें दिशा का निर्णय नहीं लेना है। सो दिशा का निर्णय हम इस तरह से लेंगे। एक और महत्वपूर्ण बात भी यहाँ पर मैं करना चाहूँगा और वो है North Direction के बारे में। सी, हम कंपास के आधार पर, क्योंकि vastu is a science of direction और डायरेक्शन के आधार पर ही हम सब निर्णय लेते हैं, तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि वाकई में डायरेक्शन कैसे ली जाती है। See, it's a people will say that it's a very common sense कि कैसे लेनी है। Yes, it is common sense, but it is not common in practice. लोगों को पता नहीं है कि दिशा कैसे लेनी चाहिए। अब मान लीजिए आपके पास कोई स्मार्टफोन है। सो अगर आप स्मार्टफोन लोगे आप आपका, और अगर एप्पल या सैमसंग या ऐसा कोई आपका स्मार्टफोन है, और अगर आप कंपास जो उसके अंदर आता है उस, उसके ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो आपको आश्चर्य होगा कि वहाँ पर दो तरह की नॉर्थ दिखाई गई है। एक जो नॉर्थ है जो कि सच है, दो तरह की नॉर्थ होती है। एक नॉर्थ है उसको बोलते हैं ट्रू नॉर्थ, और दूसरी जो नॉर्थ है उसको बोलते हैं मैग्नेटिक नॉर्थ। हमें जो निर्णय लेना है वह ट्रू नॉर्थ से लेना है, मैग्नेटिक नॉर्थ से निर्णय नहीं लेना है। एक अन्य नॉर्थ भी होती है जिसको बोलते हैं एस्ट्रोनॉमिकल नॉर्थ। ग्रहों के गणित के आधार पर या ध्रुव के तारा के आधार पर या फिर कौन सी संक्रांति है अभी सूर्य की, उसके आधार पर भी दिशा देखी जाती है, जिसको एस्ट्रोनॉमिकल नॉर्थ देखते हैं, कहते हैं। लेकिन एस्ट्रोनॉमिकल नॉर्थ और ट्रू नॉर्थ के बीच सिर्फ एक डिग्री का फर्क है, इसीलिए हम ये मान के चलते हैं कि दो ही नॉर्थ है, one is true north and second is magnetic north. So true north से ही हमें निर्णय लेना है। मैग्नेटिक नॉर्थ जो है उसका पूरा आधार आप इस ग्लोब पर, इस पृथ्वी पर कहाँ पर हो उसके आधार पर मैग्नेटिक नॉर्थ वेरी होती है। आपको जान के आश्चर्य होगा कि मैग्नेटिक नॉर्थ अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग रीडिंग्स देती है और there is a difference between magnetic north and true north. और जो डिफरेंस है उसको कहते हैं मैग्नेटिक डेक्लिनेशन।
अब मज़ा ये है कि सिर्फ यूएसए में ये जो मैग्नेटिक डेक्लिनेशन है वो प्लस और माइनस ट्वेंटी डिग्री का है। उसका अर्थ ये हुआ कि अगर किसी जगह पर जाके आपने दिशा देखी और आप मैग्नेटिक नॉर्थ से अगर दिशा देखोगे तो उन दोनों में ट्वेंटी डिग्री का फ़र्क आएगा। बाज़ार में जो सस्ते मैग्नेट वाले कंपास मिलते हैं उसको हमें यूज़ नहीं करना है। इधर आप, आपको एस्ट्रोनॉमिकल नॉर्थ यूज़ करना है या फिर आपको ट्रू नॉर्थ यूज़ करना है। इंडिया में भी, इंडिया का जो मैग्नेटिक डेक्लिनेशन है वो पॉजिटिव ईस्ट है with an inclination of 45 degree and 16 minute, इतना फर्क है। सो, ये याद रहे कि जो भी निर्णय हमें लेना है वह ट्रू नॉर्थ से लेना है। और आपको जान के आश्चर्य होगा कि वास्तु के जो प्रमाणभूत ग्रंथ है वो सभी ग्रंथों में दिशा का निर्णय ऐसे ही ट्रू नॉर्थ या एस्ट्रोनॉमिकल नॉर्थ से करने के लिए फरमान दिया गया है। Vastu Shastra में, Vastu Shastra के जो पुराने ग्रंथ हैं, सभी पुरातन ग्रंथों में एक प्रक्रिया आती है जिसको बोलते हैं शंकु शोधन प्रक्रिया। और शंकु शोधन प्रक्रिया के आधार पर हम दिशा का निर्णय लेते हैं। मय मत में उसके लिए यह सूत्र दिया गया है, वक्षेयम दिक् परिच्छेदम शंकुना अर्कोदये सति उत्तरायण मासे तु शुक्ल पक्षे शुभोदये। अर्थात सूर्य की संक्रांति क्या है, कौन सा पक्ष चल रहा है, उसके आधार पर दिशा का निर्णय लिया जाता है, मैग्नेटिक नॉर्थ के आधार पर नहीं। यह स्पष्ट कहा गया है। अब जैसे ये समझ में आता है कि मैग्नेटिक नॉर्थ के आधार पर हम दिशा का निर्णय नहीं करते, हम ट्रू नॉर्थ से दिशा का निर्णय करते हैं। एक और प्रश्न का जवाब भी अपने आप मिल जाता है, जो प्रश्न भी हमें बार बार पूछा जाता है कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में वास्तु हम कैसे अप्लाई करें और सदर्न हेमिस्फीयर में हम वास्तु को कैसे अप्लाई करें। सो हमारी सलाह है Vastu Shastra के principle either you are in northern hemisphere और you are in southern hemisphere, उसके प्रिंसिपल सेम ही रहते हैं, क्योंकि Vastu Shastra के सिद्धांत जो बनाए गए हैं उसमें स्पष्ट कहा गया है कि ये पृथ्वी की जो गति है आकाश में या पृथ्वी का जो स्थान है आकाश में, उसके आधार पर ही ये प्रिंसिपल बने हैं, क्योंकि पृथ्वी ही मुख्य वास्तु है और इसीलिए वास्तु के जो सिद्धांत है वह वैश्विक है। मयमतम टीका की यह घोषणा देखें, भूह एव मुख्य वास्तु तस्मात् वास्तु वैश्विकः। अथवा आपको यह समझना है कि वास्तु के जो भी प्रिंसिपल है वो सारे प्रिंसिपल वैश्विक है, यूनिवर्सल है।
कुल मिला के ये पूरी चर्चा का सार ये है कि वास्तु में दिशा का निर्णय लेने के लिए आपको सर्वप्रथम वास्तु के अंदर जाना पड़ेगा, चाहे वो आपका प्लॉट हो या आपका घर हो या आपका शॉप हो या आपकी फैक्ट्री हो या आपकी ऑफिस हो, कोई भी वास्तु हो, आपको सेंटर में जाना पड़ेगा अप्रोक्सीमेटली, और उस सेंटर से ट्रू नॉर्थ मार्क करके आपको दिशा का निर्णय लेना है और वहाँ से आपका मुख्य द्वार कौन सी डायरेक्शन की जोन में आता है उसके आधार पर आपका vastu north facing, east facing या नॉर्थ ईस्ट फेसिंग उस तरह से समझा जाएगा। सो, मुझे आशा है कि दिशा के बारे में इतनी समझ आप सबको सहायभूत करेगी दिशा को समझने में, और जैसे ही आपको दिशा की समझ आएगी, आप दिशा का ज्ञान प्राप्त करोगे, सारी दिशाएं आपके लिए शुभ फल देने वाली हो जाएगी। यजुर्वेद में ऐसी प्रार्थना गई है, प्रार्थना की गई है यजुर्वेद में कि ईश्वर दिशाओं का ज्ञान प्राप्त करने के बाद सारी दिशा मेरे लिए शुभ फल देने वाली हो जाए। उस प्रार्थना के साथ मैं मेरी वाणी को विराम दूंगा। दिशश्च मे शुभः, शुभम भवतु। प्रणाम।